एक बार पुन्हे स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल हिंदी सनमार्ग में आज हम कक्सा साथ का पाठ तीन मुकदम हवा पानी का पठन करेंगे पाठ परीचे हवा और पानी मानव जीवन के लिए अनिवारिय है इने साफ सुत्रा तता पर्दूशन मुक्त रख कर ही हम अपना जीवन स्वास्थ बना सकते हैं यह एक नाटक है जो की हमारे जीवन से समद्धित है किरप्या वीडियो को लाइक करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जो इसके मुख्य पातर है महराज मंत्री हवा और पानी बने दो बच्चे कुछ लोग पर्थम द्रश्य महराज का दर्बार महराज सिंगासन पर बैठे हैं एक तरफ मंत्री वे दर्बारी गण बैठे हैं सामने अन्य लोग बैठे हैं महराज मंत्री जी शिकायत करने वाले लोग आ गए हैं क्या मंत्री खड़े होते हुए हा महराज महराज जिनके बारे में सिकायते आई हैं क्या उन लोगों को भी यहां बुला लिया गया है मंत्री हा महराज अभी शिकायते हावा और पानी के बारे में हैं फेपास के कमरे में बैठे हैं महराज ठीक है मुकदमे की कारवाई शुरू करें पहले पानी को बुलाए जाए मंत्री शारा करते हैं भीगे कपड़े पहने एक लड़ का हाजिर होता है उसके कपड़ों के भीतर छिपे टेप रिकोर्डर से पानी के बहने का कल-कल की आवाज सुनाई देती है पानी महराज की जै हो महराज पानी तुमसे इन लोगों को शिकायत है यदि शिकायत सच साबित हुई तो तुम्हें दंडित किया जाएगा पानी महराज मुझे मालूम नहीं है कि ये लोग मुझे क्यों नाराज है मैं एक दम निर्माल हूँ महराज मंत्री माराज लोगों की पहली सिकायत है कि पानी अब निर्मल नहीं रहा है नदियों और नहरों में बहते समय गंदियों और बिमारिया अपने साथ भाकर सब जगे पहुचा देता है पानी माराज ये लोग पहले की तरह पानी की रखवाली नहीं करते पसो को जोहड के भीतर तैर ने देते हैं पसो अपनी गंद की तालाब में ही छोड़ देते हैं गाव की दूसरी गंद की भी तालाब में फैंक दी जाती है नदियों में कारखानों की गंद की वेज़ शहर के गंदे नाले का पानी छोड़ा जाता है माहराज, मैं अपने आप गंदा नहीं होता माहराज लोगों से फिर आपके पास इसका क्या जवाब है लोग, आपस में फुसफुसा कर बाते करते हैं फिर उनमें से एक बोलता है पहला, माहराज, यह तो मान लिया पर कहीं बरसना, कहीं नहीं बरसना यह तो इस्पानिक की मनमानी है पानी नहीं माराज, मेरी मर्जी कहां चलती है? जिधर धलान हो, जहां का माहूल अनुकूल हो महां मुझे जाना ही पड़ता है इन लोगों ने पाड़ियों को काट कर महां मैदान बना दिये हैं वन नश्ट कर दिया है ऐसी जगे वर्सात कैसे हो सकती है? वर्साने होने के लिए भी यही लोग जिम्मेदार है दूसरा अधिक वर्सा के लिए कौन जिम्मेदार है? पानी जो बादल बना है वह तो वर्से गाही फिर जहां वर्सा का पानी बहना चाहिए जहां नदी बहनी चाहिए जहां मेरे सुस्ताने की पुरानी जगह होगी महां तो मैं जाओंगा ही लोगों ने ऐसी जगों पर घर बना लिये हैं ऐसे घर तो डूबेंगे ही मैं इनकी बनाई गलियों नालियों में घुमता रहूं ये कैसे संभव है लोग फिर वापस में बात करते हैं तीसरा महाराज हमारा गाउं सद्यों के से उची जगे पर बसा हुआ है हमने नीची जगों पर कोई घर नहीं बनाया फिर भी इस बार हमारा गाउं बाड़ का सिकार हुआ महाराज पानी आके मूंद कर चलता है पानी नहीं महाराज मैं देख कर चलता हूँ तभी तो धलान के तरफ जाता हूँ और कभी भी उची जगे पर चड़ने की कोशिस नहीं करता हूँ ये लोग जानते हैं कि इनके गाउं के पास एक पाढ़ है पहले उस पर बहुत से वरक्स होते थे पाढ़ से उतरते समय मैं वरक्सो के बीच में से होकर आता था और सीधे पानी के रास्ते यानी दिनाले में बैता था अब लोगों ने पाढ़ से वरक्स साफ कर दिये हैं मैं वहां से उतरता नहीं बलकि लुड़कता हूँ नीचे आता हूँ मुझे खुद पता नहीं चलता कि नीचे में कहां गिरूंगा माराज और कोई सिकायत कोई नहीं बोलता माराज तुम लोगों की चुप्पी इस बात की गवा है कि तुम सबने भी इन कार्णों को मान लिया है तुमारा भला इसी में है कि अपनी गलतियां सुधारो और पानी को निर्मल तता प्योगी रहने दो दरश्य दो वैसा ही दरबार इस बार पानी की जगए हवा है हवा बनी लड़की के कपड़े उड़ रहे हैं परदे के पीछे रखे पंखे की हवा सीधी उस पर पढ़ रही है साँ साइए की हलके हलकी आवाज माराज मंतरी जी हवा के परती लोगों की क्या सिकायते हैं एक आदमी आगे आता है रादमी माराज की जैहो माराज आजकल हवा में खुशबू नहीं होती यह हर समय हमारे यहां बदबू फैलाती है हवा महराज यह लोग आरोप जूटा है बद्बू के कारण तो मेरा जीवन कठिन हो गया है अपने आप में मेरे पास नहीं तो खुस्बू है ना बद्बू है पहले ऐसा नहीं होता था पर आज कल यह लोग मरे हुए पसु पक्षियों को यहां वहां डाल देते हैं उनके कारण मैं बद्बू वाली हो जाती हूँ इनके कारखानों से निकली गंद्गी और गैसे मुझे में घुल जाती है और यह बद्बू दूर दूर तक फैलती रहती है मुझे याद है कि एक बार भोपाल के कारखाने से निकली जहरीली गैस मुझ पर सवार होकर दूर दूर तक फैल गई थी और कितने ही लोग मौत के मुँँ में चले गई थी इन लोगों से कहिए कि ये गंदगी के धेर ने लगाएं सफाई रखें आदमी लेकिन तुम अचानक चल कर हमारी आँखों में मिट्टी डाल देती हो और सब कुछ तभा कर देती हो क्या इसका तुमने तुम्हें न्योता दिया था हवा चलना मेरा काम है आप कहते हो तो लो मैं चलना बंद कर दिया हवा का चलना बंद हो जाता है सभी घुटन महसूस करते हैं मंत्री अरे हवारानी नाराज मत हो देरे देरे तो चलो, सांस लेना मुश्किल हो रहा है, हवा पुने बैने लगती है माराज, हवा के बारे में और कोई सिकायत, औरत माराज, हम अपने घर साफ सुतरे रखते हैं, पर हवा आंधी बन कर आती है और हमारे घर रेत और कोड़े से भर देती है हवा तो बहे, पर आंधी क्यों? हवा, माराज, आंधी से इनका मतलब मेरे तेज़ चलने से है वैसे तो मैं हर समय बैती रहती हूँ, पर इन्हें जब गर्मी लगती है तो पंखा चला कर मेरी गती बढ़ा देते है उसी तरह जहां भी हवा कम होती है, मैं तेज़ी से वहा जाती हूँ जब मैं तेज़ी से चलती हूँ, तो रेत मिट्टी कोड़ा आदी तो भी हलकी चीजें मेरे रास्ते में होती है मेरे साथ उड़ने लगती है ये लोग अपने घर और दुकान साफ करके कोड़ा अपने घर के आसपास गली में या सड़क पर डाल देते हैं कई बार गाउं के बाहर कोड़े के धेर लगा देते हैं इनका फैका कोड़ा ही वापस इनके घरों में जाता है माराज, लोग अपने गाउं या सहर में पॉलोथीन की थेलियां सड़कों पर फ्रेंक देते हैं वे मेरे साथ उड़कर खेतों में फैल जाती है और फसलों को नुकसान पहुचाती है इससे मेरा मन बड़ा दुखी होता है माराज मैंने सब की बात सुनी है लोग हवा से दुखी तो हैं और कसूर हवा का नहीं है लोगों का सफाई की आदत अपना नहीं होगी तब ही हवा दूसित होने से बचेगी हमें चाहिए कि हम हवा और पानी को अपना दोस्त मान कर उन्हें नुकसान न पहुचाएं इसमें ही हमारा भला और बचाव है लोग हवा पानी के पड़ती दोस्ती का भाव दिखाते हुए चले जाते हैं ये पार्ट गोविंद सर्मा जी दुवारा रचित एक नाटक है आपको ये वीडियो कैसी लगी किरपया वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद